नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को देश के सबसे लंबे सी ब्रिज अटल सेतु का उद्घाटन किया। यह ब्रिज मुंबई से नवी मुंबई को जोड़ेगा। इसे दो घंटे की दूरी सफर 20 मिनट में पूरी होगी। दिसंबर 2016 में मोदी ने इस पुल की आधारशिला रखी थी। पुल की कुल लागत सत्रह हजार आठ सौ तिरालीस करोड़ रुपए है। 21.8 किलोमीटर लंबे सिक्स लेन वाले ब्रिज को मुंबई ट्रांस हार्बर सी लिंक भी कहा जाता है। पुल का 16.5 किलोमीटर का हिस्सा समुद्र पर है, जबकि 5.5 किलोमीटर का हिस्सा जमीन पर है। इस पुल की क्षमता रोजाना सत्तर हजार वाहनों की है। फिलहाल ब्रिज से रोज करीब पचास हजार वाहनों के गुजरने का अनुमान है। एमटीएचएल की वेबसाइट के मुताबिक पुल के उपयोग से हर साल एक करोड़ लीटर ईंधन की बचत होने का अनुमान है। ये रोजाना एक करोड़ ईवी से बचने वाले ईंधन के बराबर है। इसके अलावा प्रदूषण के स्तर में कमी आने से लगभग पच्चीस हजार छह सौ अस्सी मैट्रिक टन सीओ टू उत्सर्जन भी कम होगा। पुल को बनाने में एक लाख अठहत्तर हजार मीट्रिक टन स्टील और पाँच लाख चार हजार मीट्रिक टन सीमेंट का उपयोग किया गया। ब्रिज पर 400 सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। पक्षियों और समुद्री जीवों की सुरक्षा के लिए ब्रिज पर साउंड बैरियर और एडवांस लाइटिंग की गई है। ब्रिज की लाइफ 100 साल होगी। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।